इना लेटेस्ट वीडियो हमने आपसे बात करी थी कि अगर आप quarter life prices और mid life prices के अंदर trapped नहीं होना चाहते हैं तो आपको एक additional source of income को build करना बहुत ज़रूरी है और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब हम income को समझ रहे हैं तो आपको ये भी समझना ज़रूरी है कि income दो तरीकी की होती है एक active income और एक passive income अब ये active और passive income क्या है और आपके लिए passive income को build करना क्यों ज़रूरी है और आप इसे कैसे build कर सकते हो या आप इस वीडियो में सीखने वाले हो तो जब हम income के उपर बात करने वाले हैं मुझे पता आपका interest है income को जानने में और income को बढ़ाने में तब ही आप इस channel पर आए हो अगर आपको ये वीडियो ची लगती है तो इस वीडियो को share जरूर कीजेगा so that we can help a lot more people कि वो भी अपनी passive income को build up कर पाए अब शुरू करते हैं active income के साथ ये active income क्या होती है see active income का simply मतलब होता है वो income जो हम खुद मेहनत करके कमाते हैं हम मेहनत करते हैं हमारे efforts की उपर जो income dependent है कि अगर हम मेहनत करेंगे तो हमें पैसे मिलेंगे तो वो होती है हमारी active income कहीं न कहीं हम इस active income को कमाने के लिए time को trade करते हैं मतलब time is equals to money अगर हमने 2 घंटे दिये तो हमने 2 घंटे के हिसाब से पैसा कमाया हमने 4 घंटे दिये तो 4 घंटे के हिसाब से पैसा कमाया तो इसे हम बोलते हैं active income पट यहाँ पे एक shortcoming है एक अंसान कितना ही अच्छा हो मान लीजिया आप world के best doctor है आप दिन में 1, 2, 3, 4, 10 patients को देख सकते हैं पट मान लेते हैं आपके पास 1000 patients आ जाएं एक ही दिन में तो क्या आप 1000 patients को treatment दे सकते हैं the answer is no आपके पास time limited है तो आप अगर 1000 लोगों को treatment नहीं दे पाएंगे तो आप जो उनसे fees charge करने वाले दे वो आपको मिलेगी नहीं तो आपके पैसा नहीं आएगा अब जब लोगों को यह concept समझ आया तो उन्हें समझ आया कि हमें passive income को भी build करना पड़ेगा कि अगर मैं काम ना भी करूँ तब भी पैसा कमा मतलब doctor 1000 patients को नहीं देख सकता तो वो क्या कर सकता है यह सोचना जरूरी है क्योंकि पैसे तो चाहिए तो यहाँ पे skills और time से उपर उठके आजाता है concept leverage का क्या आजाता है leverage leverage का मतलब होता है कि अगर आप काम ना भी करो तब भी काम हो रहा हो अब उस doctor ने क्या किया simply एक hospital खोल दिया और बाकी doctors को hire कर ली उन्हें salary देना शुरू कर दी लोगों से charge करना शुरू कर दिया एंड एक ecosystem बनाया आपको वो hospital दिखता है बड़ अगर मैं business terms की बात करूँ तो मैं इसे बोलता हूँ the passive income generation system अब ये passive income generation system जिसने बनाना सीख लिया वो जिन्दगी में क्या कर सकता है वो freedom को achieve कर सकता है and life का goal पैसा कमाना नहीं है भाई life का goal है life को enjoy करना और वो इंसान से तभी कर सकता है जब उसके पास passive income हो जब उसके पास financial freedom because मुझे ये समझ आता है कि financial freedom को achieve करना बहुत ज़रूरी है इसलिए मैं आपको train करना चाहता हूँ that you become financially free अब उसके लिए passive income को समझे passive income का मतलब है कि काम ना भी करो तब भी पैसा है या एक simple language में बोलनू तो income आप कैसे build कर सकते हो very interesting topic so इस income model को समझाने के लिए एक छोटी सी story सुनाऊंगा मैं आपको यह story है राम और शाम की दोनों friends होते हैं पर दोनों एक बहुत ज़रूरी काम करते हैं कि वो कुछ भी नहीं करते हैं time को waste करते हैं so वो सोचते हैं कि अब हमें कुछ न कुछ करने की ज़रूरत है भई हम बड़े हो रहे हैं में पैसा कमाना है हम करे तो करे किया अब वो गाउं में रहते हैं सोचते हैं करे तो करे किया तो राम कहता है भई इस गाउं की औरतें पानी भरकर लाती है पहाड के उपर से जो नहर है वहाँ से एक मटके को लेकर जाती है और मटके को भरकर लेकर आती है तो पानी की बहुत जुरूत है हमारे गाउं में क्यों ना हम भी मटके भरके पानी को गाउं में बेचे हमें पहाड के उपर ही तो जाना है तो यह हम करना शुरू करेंगे और हमें कमाईों नी शुरू हो जाएगी अब वो ऐसा करना शुरू करते हैं कमाईों नी शुरू हो जाती है बट कुछ ही दिलों के बाद राम ठक जाता है राम कहता है कि भई मैं बार-बार नहीं जा पारा कुछ सिस्टम मनाना पड़ेगा जिससे पानी अपने आप जो पहाड के उपर नहर है वहां से अपने आप गाउं पे पहुँचे तो वो एक कुमार के पास जाता है उसे प्यास लगती है और वहां पर क्या देखता है कि उसके पास एक ऐसी सुराही है जिसमें एक पाइप लगाया आगे और पाइप से जैसी वो खोलता है पानी आना शुड़ो जगता है तो वो सोसता है कि अगर पाइप इतनी बड़ी है तो क्या वो पहाडी से लेके गाउं तक पहुँच सकती है तो वो जब कुमार से पूछता है तो राम को कुमार जवाब देता है कि भाई बन तो सकती है वर टाइम लगेगा राम कहता है कोई बात नहीं टाइम लगाने के लिए मैं रेडी हूँ तुम मेरा साथ देना अब वो शाम से आके पूछता है क्या तू भी इंट्रस्टेड है एक पाइपलाइन मनाने के लिए अब शाम कहता है पागल हो गया इतनी बड़ी पाइपलाइन कैसे बनेगी बनी नहीं पाएगी तो मैं वोई काम करूँगा जो मैं कर रहा हूँ राम का साथ शाम नहीं देता बड़ राम के अंदर एक चीज़ क्लियर होती है कि भई अगर अपने आप जिस दिन आ गया ना हमारी मेहनत जिंदगी भर की बच जाएगी तो क्यों ना कुछ महीने लगा लिए जाए पाइपलाइन बिचा दी जाए अब वो कुमार के साथ लग जाता है कई महीने लग जाते है और उसके बात तयार हो जाती है पाइपलाइन और जिस दिन पाइपलाइन तयार हो जाती है शाम का बिजनस ही बंद हो जाता है क्योंकि जैसे ही वो पाइप के साथ नल को खोलते है नल खोलते ही पानी आने लग जाता है जितने मर्जी मटके भर लो तो यहाँ पर concept क्या है? pipeline बिचा दी जिससे पानी proper आ रहा है अब पानी आ रहा है तो जितने मर्जी मटके बेच लो इसे ही कहते हैं एक passive income generation system अब आपके लिए कैसे हो सकता है? यह कहानी मैंने 9th class में सुनी थी जब मैं 9th standard में था तब मैं एक network marketing seminar के अंदर गया था और वहाँ पर जाके मुझे समझ आया कि लोग passive income इस तरीके से कमाते हैं यह passive income का शब्द ही मैंने 9th class में सुना था अब 9th से मैं 12th में आगया और 12th के बाद मैंने जब काम करना शुरू किया तो मैंने पढ़ाना शुरू किया मैं communication skills की मैं personality development की लोगों को training देता था अब जब personality development के लिए लोग मेरे पास आते थे मैं पढ़ाता था ठीक है मेरे पास काफी बच्चे होगे अब वोई बात हुई कि doctor के पास patients बढ़ गए है मेरे पास भी लोग बढ़ गए है तो मैंने क्या किया मैंने अपने एक institute बना दिया और institute के अंदर मैं अपने director cabin में बैठता था कैमरे से देखता था कि teachers पढ़ा रहे हैं और अच्छा पढ़ा रहे हैं अब अगर teachers अच्छा पढ़ा रहे है तो क्या मैं मैं मैंने नहीं कर रहा है मैंने एक बार मैंने करी system build करने के लिए और फिर teachers ने बढ़ाना शुरू कर दिया तो मुझे क्या आना शुरू हो गया passive income जब मुझे समझ आगे कि passive income आ रही है मैंने अपने 4 institutes कोल दिये जब मैं almost 18 साल का था तो 18 साल की उमर से मैं passive income को build करता जा रहा हूँ मैंने क्या क्या किया और आप क्या क्या कर सकते हूँ आपको options दे रहा हूँ मैंने अपने multiple institutes कोले मैं काम नहीं भी करता था तब भी पैसे आते थे यह हुआ first passive income concept उसके बाद what I did उसके बाद जो मैंने पैसे कमाए उससे मैंने online invest किया online e-learning education के अंदर कि भई मेरे पास आज मेरे आसपास के बच्चे तो आ रहे है बट जो बच्चा चन्ने में रहता है जो बच्चा गुजरात में रहता है जो बच्चा कॉलकता में रहता है बट वो भी training चाहता है उसे कैसे मिलेगी तो उसके लिए हमने एक online platform design किया उससे हुआ क्या मेरे पास students बढ़ गए वहीं पे जैसे students बढ़ गए अब मैं रात में सो भी रहा हूँ तब भी enrollments आ रही है तो ये क्या हुआ फिर passive income हुआ अब जो मैंने पैसा कमाया उसे मैंने इन्वेस्ट करना शुरू किया रियल स्टेट में इन्वेस्ट किया माली जे एक property rent पे दे दी तो जो rent आ रहा है वो क्या हुआ वो हुआ passive income तो passive income आनी शुरू हो गई उसके साथ साथ I did network marketing मैंने network marketing को समझा उसमें team build करी team ने काम करना शुरू किया मैं काम नहीं भी करता था तब भी पैसे आता रही जब मैं college time में था तब ही 1000 लोगों की team थी मेरे नीचे तो सोचिये उस time के अंदर जब बच्चे अपने career के उलेके confused होते हैं तब मैं passive income को build करता जा रहा था मैंने पैसे कमाए उसे मैंने stocks के अंदर भी invest किया अभी मैं recently बताऊंगा last month के अंदर मैंने अपने पैसे को double or triple कैसे किया within weeks तो मैं आपको भी exact proof के साथ दिखाता हूँ मैंने burger king के IPO में invest किया वहाँ पे जो प्राइस था वो था 60 रुपे बट जब burger king का IPO launch हुआ तो आज की rate में वह 190 रुपे का share है कितने टाइम के अंदर within weeks तो यहाँ पे 60 रुपे से 190 रुपे आप देख सकते हैं पैसे ट्रपल होगे आप मेरे को financial knowledge है इसलिए मैं नहीं कहरा सबका पैसे ट्रपल होता है जिसे knowledge है उसी का होता है second example मैंने भी better fruits के अंदर invest किया अब better fruits वो क्रेमे का कंपनी आपने biscuits बगा खाये होगे mayonnaise का ही होगी तो मुझे पता था कि यह चलेगा 100% 500 प्लस है तो 500 रुपए से ऊपर शेर प्राइस चला गया तो यहां पर क्या हुआ अब यह डबल हो गया अब यह डबल जो हुआ इसके लिए मैंने क्या किया I just invested bro but I got passive income because यहां पर पैसा था तो invest किया मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि जो अभी मैं कर रहा हूँ उसमें आप क्या कर सकते हो वो भी मैं आपको बताऊँगा आज मेरे बाब multiple books हैं अब वो books जब sell होती है तो जो sell होती है उसको जो royalty आती है कि हम उसके लिए काम करता हूँ No, that is again my passive income online courses है मेरे वो sell होते हैं पैसे इंकम आती है So, मैंने life में सिर्व एकी चीज़ को समझा कि actively काम करो सिर्व तब तक जब तक passive income नहीं आ रही passive income का model बनाना है आज जब मैंने पैसा कमा लिए हैं मैंने multiple businesses के अंदर invest किया हूँ है But as a silent partner अब silent partner का मतलब क्या है कि मैं काम नहीं भी कर रहा वो लोग business कर रहे हैं जो मेरे business partners हैं and profits आ रहे हैं तो वो divide हो रहे है अब profit मुझे मिल रहा है being a silent business partner again what is this This is passive income So, मैंने आपको वो चीज़े बताई हैं जो मैंने practically अपनी life में करी हैं आज अब ये YouTube वीडियो देख रहे हो ये वीडियो जिंदिकी पर चलेगी इस पर चलेगी पैसा आएगा Facebook पर देख रहे हो again पैसा आएगा again passive income तो life में मुझे एक चीज़ समझ आगी काम वही करना है कि अगर मैं काम ना भी करूँ तब भी पैसा आता रहे क्योंकि अगर काम करते रहेंगे तो कभी तो ठकेंगे कभी तो बोरोंगे जिंदिकी को खुल के जीना है तो passive income को build करना बट अब जितने भी businesses मैंने करे ये जहां से भी मुझे passive income आती है आप हाँ पर दो चीज़े देख पाएं कि आपको क्या दो चीज़े चाहिए पहली चीज़ पैसे से पैसा बन रहा है Real Estate में investment पैसा चाहिए Businesses में investment पैसा चाहिए Stock में investment पैसा चाहिए बट जहां से पैसा नहीं चाहिए था पहाँ पैसा थी expertise वीडियो बनाने के लिए चाहिए आपके पास knowledge होनी चाहिए आपके पास skills होनी चाहिए आपको बोलना आना चाहिए अगर आपके पास skills है तो भी आप पैसा कमा सकते हो But there is one field I will recommend you Through my career मैं आपको बताऊँगा There is one field जहां पे अगर आपके पास पैसा नहीं भी है और आपके पास expertise नहीं भी है तब भी आप एंटर कर सकते हो जब मैंने अपने career की starting में network marketing profession को choose किया तो उस time पे मैंने इक चीज़ देखी कि इस business में लोगों को बहुत सबाँ पैसा नहीं चाहिए expertise नहीं चाहिए वो develop की जा सकती है तो क्यों ना आप इसे भी एक passive income opportunity कीतना देखी है एक बार आपने team structure खड़ा कर दिया वो team multiply कर रही है turnover अपने आप आ रहा है और turnover का एक percentage आपको मिल रहा है as a passive income तो क्यों ना passive income को build किया जाए तो क्या आप passive income को build करना चाहते हो that is a question अगर हाँ तो आप उस व्यक्ति को contact कीजिए जिसने आपके साथ इस वीडियो को share किया है so that आप शुरू कर पाएं passive income को समझना और कमाना इसके साथ साथ अगर आप network marketing में है आप online digital marketing का use करके recruitment कराना चाहते हो अपने chat board बनाना चाहते हो lead generation से लेके automatic joining की process सीखना चाहते हो तो there is a training course I'll recommend you जिसका नाम है The Digital Network Marketing Revolution अभी ये course pre-launch offer पे आपको मिल रहा है starting के 300 लोगों के लिए आपको एक pre-launch discount मिल रहा है so a discount offer आपको मिल सकता है इस course के उपर and अगर आपको एक course मिल गया तो आपका जो growth है उसों कोई नहीं रोख सकता so what you are required to do just call the number job की screen पर आ रहा है इस number पे call कीज़े पूछिए क्या pre-launch offer में seeds बाकी है अगर हाँ तो इस course को भी join कीज़े and finally you start to focus on passive income and passive income को build कीज़े जितना हो सकता हो उतना इस course की जानकारी के लिए इस वीडियो की description और comment box में की link है उस पे मुझे high बेज़े मैं आपको brochure बेज़ दूँगा so just send me a high and finally इस वीडियो को share कीज़े so that हम बहुत सरे लोगों को सिखा पाए कि passive income को build करना कितना जादा जरूरी है